तो आज हम सीखेंगे कि कैसे आप कोई भी YouTube वीडियो को, YouTube short videos को, जनरली हमने पहले ही मैं एक वीडियो बना चुका हूँ कि YouTube videos को कैसे एम्बेड करते हैं। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाके उसको देख सकते हैं। मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी, जैसे कि आप देख सकते हैं YouTube short video को मैंने खोल रखा है, इस तरह के शॉर्ट वीडियो को कैसे आप अपने website पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे एम्बेड किया है, ये क्या है, एक YouTube short video है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये क्या है, एक YouTube short video है 51 सेकेंड का, और ये यही वीडियो है जो मैंने आप मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये वाला वीडियो को ही मैंने क्या किया, यहाँ एम्बेड किया। जनरली क्या होता है कि आप जैसे ही इस पर शेयर पे क्लिक करते हैं तो आपको क्या होता है कि जब अगर ये नॉर्मल वीडियो होता, शॉर्ट नहीं होता, तो यहाँ पे आपको साइड में एम्बेड का ऑप्शन दिख जाता था, लेकिन YouTube shorts के लिए ऐसा ऑप्शन नहीं होता है। तो कैसे हम YouTube shorts को अपने website पे, चाहे वो website Blogger पे हो या WordPress पे, उसे कैसे एम्बेड करेंगे, तो उसके लिए मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं उसे कैसे एम्बेड करते हैं। सबसे पहले क्या होगा, आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस website पे आ जाएंगे। आपको यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको स्टेप थ्री के बाद जो कोड दिख रहा है उस कोड को क्या करना है, यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है। जैसा है वैसा पूरा का पूरा आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है, कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है। अब उसके बाद क्या करना है, आपको या तो Blogger में या फिर WordPress में जाना है, या फिर जिस पोस्ट में लगाना है उस पोस्ट को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने पोस्ट ओपन कर लिया है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नीचे में मैंने कमिंग सून लिख रखा है, अभी तक मैंने इसका वीडियो को एम्बेड नहीं किया है। तो मैं क्या करता हूँ, इसमें आपको ट्रायल करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, आपको यहाँ से क्या करना है, अगर Blogger में कर रहे हैं तो आपको यहाँ से HTML view पे क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे मैंने कमिंग लिख के रखा है, कमिंग सून। तो ये मैं यहाँ से कमिंग को रिप्लेस कर देता हूँ, जो कोड आपने कॉपी किया है मैं जहाँ पे लगाना चाहता हूँ वहाँ पे क्या कर रहा हूँ, उसको HTML view में इसको पेस्ट कर दिया है। अब आपको क्या करना है कि आपको अपने YouTube चैनल पे जाना है और जो भी शॉर्ट्स है आपके मोबाइल में ऐसा ही दिखेगा शॉर्ट्स होने से, आपको क्या करना है, मोबाइल में या फिर लैपटॉप में शॉर्ट्स को, उस वीडियो को खोल लेना है। उसके बाद आपको वहाँ पे शेयर पे क्लिक करना है। शेयर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत लंबा सा यूआरएल देखने को मिलेगा, बट हमें इतना लंबा यूआरएल नहीं चाहिए क्योंकि इसको हम डायरेक्टली एम्बेड नहीं कर सकते। नॉर्मल वीडियो होने से पूरा का पूरा यूआरएल हमें चाहिए, लेकिन हमें यहाँ एम्बेड करने के लिए सिर्फ और सिर्फ वीडियो आईडी ही चाहिए। तो वीडियो आईडी के लिए अगर मोबाइल यूज़र्स हैं तो क्या करेंगे, इस तरह का एक पॉपअप आएगा, उसमें से आपको क्या करना है, शॉर्ट्स के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे शॉर्ट्स लिखा हुआ है, शॉर्ट्स के बाद जो आईडी है, वीडियो आईडी, उसको क्या करना है, आपको कॉपी करना है up to question mark, question mark तक आपको उसको कॉपी कर लेना है।
तो आप उसके देख क्वेश्चन मार्क के बाद आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन मार्क फीचर शेयर लिखा हुआ है, तो वो नहीं चाहिए, बस वीडियो आईडी आपको कॉपी करना है। अगर आप लैपटॉप यूज़र हैं तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको ऊपर में एड्रेस बार में आपको दिख रहा होगा कि पूरा का पूरा वीडियो का यूआरएल दिया हुआ है, तो उसमें से आपको क्या करना है, बस जो शॉर्ट्स के बाद आपको अभी जो शॉर्ट्स के बाद जो आईडी है बस उसको ही कॉपी कर लेना है। दोनों ही मोबाइल यूजर्स या फिर लैपटॉप यूजर्स क्या करेंगे, उस आईडी को कॉपी कर लेंगे। ठीक है, कॉपी करने के बाद आपको वापस से Blogger के पोस्ट में आना है जहाँ पे आप वीडियो लगाना चाहते हैं। उसमें मैंने उस कोड में एक जगह पे लिख रखा है यूट्यूब शॉर्ट वीडियो आईडी। उसको क्या करना है, उस यूट्यूब शॉर्ट वीडियो आईडी को आपको इरेज करना है और वहाँ पे अभी अभी आपने जो कोड कॉपी किया है, वीडियो आईडी कॉपी किया है, उसको आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपडेट करना है। उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि जैसे यहाँ पे कमिंग सून लिखा था, अभी यहाँ पे एक यूट्यूब वीडियो शो करना चाहिए, तो यहाँ पे यूट्यूब वीडियो शो कर रहा है और कोई एरर भी शो नहीं कर रहा है और ये प्ले भी हो रहा है।